नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्रेणा तलवार और आप देख रहे हैं फस्स बाई टीवी इद आने वाली हैं और बकरीद के मौके पर तैयारियां जोरो पर हैं मेरट में इन दिनों हापड रोड पर बकरा मंडी लगी हुई है जहां पर लोग अपनी हैसियत के हिसाफ से बकरा खरीद रहे हैं लेकिन इस बकरा मंडी में खरीदारों के साथ बकरा बेशने वाले कुछ बेअपारी धोका धड़ी भी कर रहे हैं बकरा बेशने वाले बीमार बकरा, कमजोर बकरा और कम उम्र के बकरे को एक साल से अधिक कब बता कर बेच रहे हैं ऐसे में बकरों को उचे दामों पर बेशने के लिए हर तरह के हतकंडे अपनाय चाह रहे हैं हम बिलारी से जिला मुरालवाद हुआ के रहने वाले तो पच्पन लग गए इनके नहीं है पच्पन मांगने लग तो चालिज ब्यालिज लगने साफ अभी तो रेट ने लगे हैं इस बार मंदी का काफी असर है मंदी जो है सच्थी चल लेजिए से गिराक का मारे आज अब के बहुत डाउन है इस टाइम पर बहुत मंदा भी है कोई मतलब इतना रिस्पोंस नहीं दे रहा कि उपर से बहुत जाए प्रेसर भी है फिर इनसान देखता है क्या करना है क्या जक्यांब का जिचत की जाती है कि वा उये तौटे हैं के थी हो जाते हैं फिर बात में वैसी हो जाते हैं ने ऐसा कुछ नहीं है यहां पर बहुत बहुत बोगर почему दो कैसी अकि इसे बहुत पीने के बाद बिर ? तो फूला नजर आता ही है, साथी साथ वो हट्टा कट्टा भी लगता है बीयर पीने वाला बक्रा कई दिनों से भूका होने के कारण बीयर के नश्री में कई घंटों तक काफी उत्तेजक होता है ऐसे बक्रों को हश्ट पुश्ट बताकर उची दामों पर बीच आ जा रहा है बीयर पिलाए हुए बक्रों की एक्टिविटी देखकर लोग बक्रा खरीट लेते हैं क्योंकि वो काफी एनरजेटिक नजर आता है लेकिन जब वो बक्रा घर लेकर जाते हैं तो एक दिन बाद ही बक्रे की हकीकत खुलकर सामने आ जाती है बक्रों को बीयर पिलाने वाला ही कैसा ही वीडियो सामने आया है आप देख सकते हैं कि किस तरह से बक्रे के व्यापारी बक्रों को बीयर पिला रहे हैं जिस बक्रे की कीमत बाजार में काफी कम होती है ऐसे बक्रों को एक-दो बियर पिलाकर उनकी कीमत में भारी इजाफ़ा हो जाता है वीडियो वारल होने के बाद शेहर के काजी समाज के लोगों से नोरोध कर रहे हैं बकरा खरीदने से पहले इस बात की तसल्य भली बाती से कर ले कि कहीं वो बीर पिलाए हुए बकरे को तो नहीं खरीद रहे गौर तलब है कि बकरों को बीर पिलाने से बले ही वो कुछ समय के लिए अच्छे खासे दिखें लेकिन ये धूका तो हो रहा है उन लोगों के साथ जो ऐसे बकरों को खरीद रही हैं। अगर ऐसा होता रहा तो लोगों को ईद मनाने के बाद पच्चतावा भी हो सकता है। Special Report for us by TV